Hello friends, welcome back to my YouTube channel. चलिए आइए अब नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको ये नावल अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट्स भी ज़रूर कीजिएगा। सामान पैक कर दो, मैं हवेली जा रहा हूँ, सामान छोड़ाता हूँ, फिर बैंकोट से ही हवेली की तरफ रवाना हो जाएंगे। वो चाय पीती हुई मिर्रा से बोला, जो बेड पर नीम दरासी लेटी चाय की सिप लेती उसे भी देख लेती जिसकी तैयारी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। वो red T shirt blue jeans में बहुत ही हैंडसम लग रहा था। ओके, वो बस इतना ही बोली। पहलवान जी हैरियत, आज कुछ चुप चुप सी हो। उसकी तरफ आता वो उससे पूछ रहा था। बस ऐसे ही औरत की रुखसती है तो मेरी भी तो रुखसती हो ही गई ना, तो बस उदास हूँ। वो संजीदगी से बोली। हाँ हाँ हाँ, सीरियसली यार तुम बहुत ही मज़ा आया, ये तो मुझे घर दामाद के सारे दिन ताने देती हो और आज अगर मैं खुद खुददार जमाई बना हूँ तो मैडम को घर छोड़ने का दुख खाया जा रहा है। वाह वाह मेरे मोला, तेरी दुनिया निराली। वो उसके पास बैठता हुआ क्या क्या लगाता हुआ बोला था और मेरा ने उसको घूरा, तुमसे तो बात करना ही फजूल है। वो मुंह बनाते हुए बोली, मुझसे बात तो तुम्हें सारी उम्र करनी पड़ेगी और हाँ मुझे देर हो रही है स्वीट हार्ट, मुझे हवेली पहुंचना है, लेकिन तुमने तो बातों में ही उलझा कर रख दिया है। उसके सर पर हल्की सी चपट लगाकर कहता हुआ मोबाइल पकड़कर बाहर भाग गया। पागल। वो चाय पीते हुए बड़बड़ाई थी लेकिन होठों पर धीमी सी मुस्कान सजी हुई थी। हम दोनों मियाँ बीवी ठीक थे, लेकिन उसने हमें औलाद से इसलिए महरूम रखा कि उसने तुम्हें हमें सौंपना था। हो सकता है कि हमारी कोई औलाद होती तो हम तुमसे इंसाफ ना कर पाते। इन्हीं दिनों तकीस भाई ने हमें हाजब दे दिया था। हाजब इस वक्त दो साल का था। भाई ने यह कहकर दिया कि जब तुम लोगों की औलाद हुई तो हाजब हम ले लेंगे। हमने भी ले लिया कि सफूरा और मैं बिज़ी रहेंगे इसमें, लेकिन वो तिचनी नहीं गई। हाजिब एक मेच्योर बच्चा था, वो हमसे इतना अटैच नहीं हो पाया। हमारी भी उसे देखकर तिश्नगी नहीं मिटी थी। इन्हीं दिनों हम कराची शिफ्ट हो गए थे। हाजब भी हमारे साथ था। हाजब सारा दिन रोता रहता, हालांकि मैं और सफूरा उसका बहुत ही ख्याल रखते थे। एक दिन हमें बिजनेस मीटिंग में बहुत ही देर हो गई थी, तकरीबन रात के दस बजे का टाइम था। हाजब भी हमारे साथ था, वो इस वक्त चार साल का था। हम आ रहे थे जब रास्ते में हमें एक बच्ची की रोने की आवाज़ सुनाई दी। हमने ध्यान नहीं दिया। अब मैंने झट से गाड़ी को ब्रेक लगाया कि एक दो साल की बच्ची पिंक फ्रॉक में सड़क पर बैठी रो रही थी। वो दो तीन कुत्ते उसके सामने थे। हम ठठक कर बाहर आए, कुत्तों को भगाया और बच्ची को सफूरा ने पकड़ा। हमने सारी सड़क छान मारी कि शायद बच्ची के माँ बाप बच्ची को ढूंढ रहे हो, लेकिन हमें कोई ना मिला। बच्ची को सख्त बुखार था। हमने बच्ची को हॉस्पिटल एडमिट करवाया और मैं पुलिस स्टेशन चला गया। बच्ची के बारे में पूछ गिछ की, लेकिन किसी ने इस बच्ची के लिए रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई थी। बच्ची हमारे पास ही थी। वो सफूरा और मुझसे बहुत ही अटैच हो गए। एक दो माह बाद हम घर वापस आ गए थे। बच्ची हमारे साथ ही, हाजब भी हमारे पास ही रह रहा था। सबने बहुत ही मुखालफत की, लेकिन हम तुम्हें खुदा का दिया हुआ तोहफा समझकर अपने पास रख चुके थे। तुम्हारा नाम भी मैंने बहुत ही मोहब्बत से रखा था कि मुझे बेटी ही चाहिए थी। इन्हीं दोनों हाजब ने उल्टी सीधी हरकतें करना शुरू कर दी। वो तुम्हें मारता, तुम्हारा दूध छीन लेता। वह बच्चा ये सब तुमसे जेलसी में करता था। इसी दिन दिन इसी तरह दिन गुजर रहे थे जब तुम पाँच साल की थी और वो सात साल का, तो उसने तुम्हें सीनों से गिरा दिया। बस हमने तभी ही फैसला कर लिया था कि हाजब को भाई साहब के हवाले करने का।
हाजिब इसलिए तुमसे बहुत ही चिढ़ता है। वो दोनों तरफ से प्यार से समेट रहा था। उसे तुम्हारी मदाखलत पसंद नहीं आई थी। सजाद ने जो कुछ किया था, मैंने उसे बहुत ही सजा दिलवानी चाहिए, लेकिन वो रातों रात गायब हो गया। जब दूसरी बार उसने ये सब किया तो मैं कोमे में था। तुमने उसे मारकर मेरा सीना चौड़ा कर दिया। अगर तुम ना मारती तो तुम्हारा बाप उसे ज़रूर मार देता। हर्द आज उनसे अपने बचपन की बातें सुन रही थी। उनकी गोद में सर रखे हुए थी। उनकी बातों बालों में उंगलियां फेरते हुए उसे बता रहे थे। सफूरा बेगम उसका लहंगा निकाल रही थी जो अभी जजील ने भेजा था। आप वर्ल्ड के बेस्ट डैड हैं। जब मैं मुल्क दर मुल्क घूमती थी तो मैं सबसे ज़्यादा आपको ही मिस करती थी। उनकी पेशानी चुमती मोहब्बत पर लहजे में बोली, जिस पर वह हंसे, जबकि सफूरा बेगम ने अपनी बेटी को ज़बरदस्त घूरी से नवाजा। आपको भी मिस करती थी, लेकिन मेरे डैड की तो बात ही वक्री है। वो कहकर उनके गाल पर होंठ रखती उनसे लिपट गए। मेरी प्यारी बेटी, वो भी मुस्कुराते हुए बोले थे, अगर लाड का लिया हो अपने वर्ल्ड के बेस्ट डैड से तो ब्यूटी पार्लर चले जाओ, मेरा इंतज़ार कर रही है, जाओ अब टाइम ना वेस्ट करो। सफूरा बेगम ने उसे सब चीज़ें शॉपिंग बैग में डालकर देते हुए कहा। वह मुंह बसोकर उठी, उनसे शापर लेती उनके गाल चूमती हुई बाहर निकल गई। पीछे वो दोनों अफसुर्दा हुए थे। हर्द के वजूद से उनकी ज़िंदगी में बहुत ही रंग थे। वो दोनों खुश भी बहुत थे कि उनकी बेटी अपने घर की होने वाली है। ठा ठा उसकी बारात में फायर वर्क्स, आतिशबाजी सब कुछ किया था अशर, अबराज, उसकी टीम फ्रेंड ने। वो ब्लैक शेरवानी में वाइट पगड़ी जिस पर ब्लैक के मोती लगे हुए थे, काला खुसा अपनी नीली गहरी आंखों में एक अनोखी चमक लिए हुए पहचाना नहीं जा रहा था। ऐसा खूबसूरत दूल्हा तो हमने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखा। और ने यही रिमार्क्स दिए थे उसे देखने के बाद। शर्जील मलक, नैना जो कि अशर की बहन थी, उसके साथ साथ चल रहे थे। बारात फूलों की बारात पर फूलों की बरसात की गई थी। आगे आगे लड़के डांस कर रहे थे। उनमें सबसे आगे अबराज था जो ऐसे डांस कर रहा था कि सब हंस हंस के लोट पोट हो रहे थे। घोड़ियाँ भी नचाई गई थी जिस पर लड़कों ने खूब पैसा उड़ाया था। वो धीमी सी मुस्कान से जाबे नजर आ जाने की हद तक प्यारा लग रहा था। जजील अहमद को स्टेज पर बिठाने के बाद मौलवी साहब को स्टेज पर लाया गया था। उनका दोबारा से निकाह करवाया गया था। मेरा वो इंतहा की खूबसूरत लग रही थी। उसकी तो आज छाप भी निराली थी। वो जो भी चीज़ पहनती थी उस पर जी भर कर सूट करती थी। अपराध ने उसे कंधे मारा था। उसे पलट कर उसका घोड़ा जो navy blue three piece suit में अपनी नीली आंखों में शरारत लिए उसे देख रहा था। क्या है, तुम दिक्के मारने से बाज कब आओगे? हाँ, वो कमर पर हाथ रखती हुई आईब्रो झुकाकर पूछ रहे थे। कांधा मारा है, दिक्का तो नहीं मारा मोटी। वो इन पैसों में मेरे भी पैसे हैं, मैं हुर्द का भाई हूँ तो मेरा भी हिस्सा बनता है इन पैसों में। उसे आंख मारते हुए बोला, ये मिलेगा? उसे ठिंगा दिखाते हुए बोली और फिर हल्की सी मुस्कान से देखकर पलट के। तभी दुल्हन आने का शोर उठा। म्यूजिक भी इसी वक्त गूंजा था। जुनैद साहब की आंखों में पानी ले आया था। वो तो हुर्द की ना कोई शरारत एंजॉय कर सके थे, ना ही उसके लाड उठा सके। उसके कैसे बदनसीब थे वो। तकी साहब ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे तसल्ली दी थी और जुनैद आंसू पोंछता हुआ फीका सा मुस्कुराया था। हर्द पर रोशनों का सैलाब सा चमका था। वो वाइट लहंगे में थी जिस पर गोल्डन बारीक काम किया गया था और फुल स्लीव थी। बालों का जोड़ा बनाए आगे दो लट्टू को छोड़ा गया था जिसको कर्ल किया हुआ था। वो हल्का सा मुस्कुराए थे जिस पर जजील अहमद का दिल धड़क उठा था।
उसकी एक तरफ रहमान साहब थे तो दूसरी तरफ सफूरा बेगम थी। वो धीमी मुस्कान होठों पर सजाए बिना नजर झुकाए हुए चल रहे थे। उस पर हार सिंगार बहुत ही सूट करा रहा था, खासकर मेरून लिपस्टिक जिससे उसके बड़े बड़े होंठ नुमाया थे। वो सीढ़ियाँ उतरता हुआ नीचे आया था और हुड वहीं पर रुकी। वो धीमी से मुस्कान से उसे अपनी तरफ आता हुआ देखने लगी। सब लोगों की तवज्जो का मरकज़ वो दोनों ही थे। वह हुड के बिल्कुल सामने आ रुका था। वो दोनों इर्द गिर्द के माहौल से गाफिल होते हुए दूसरे को देख रहे थे, जिस पर सबके होंठों पर मुस्कुराहट आई थी। अबराज ने सीटी बजाकर खूब हुटिंग की थी। मेरे यार की शादी है, गूंजता हुआ गाना और अबराज के डांस पर वो दोनों एक दूसरे से नजरें हटा गए थे और जजील ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया था। वो होंठों को बीचते हुए रहमान साहब को देखने लगे। जवाबन उन्होंने भी उसका मेहंदी, चूड़ियों और अंगूठी से सजा हुआ हाथ उसकी शफाफ हथेली पर रख दिया था। उसे लिए उसे साथ लिए हुए स्टे की तरफ बढ़ने लगा था। रुखसती के वो सबके गले लग खूब रोई थी, बल्कि पूरे रास्ते वो रोती ही आई थी। मीरा उसके साथ गाड़ी में बैठी थी और जजील आगे था, जबकि अबराज गाड़ी ड्राइव कर रहा था। वो रात के चार बजे कमरे में आया था। उसे अचानक ही फ़ोन कॉल आ गई थी। एक गैंग के पीछे वो पिछले तीन महीने से पड़ा हुआ था और आज अगर ना जाता तो वो उन्हें कभी ना पकड़ पाता। जब वो निकला था तो हर्द के चेहरे पर कितने गुस्से वाले तासरात थे वो अच्छे से जानता था, लेकिन क्या करता, फ़र्ज़ पहले था। वो उसकी तरफ आता हुआ बेसाता मुस्कुराया था और खुद ड्रेस चेंज कर चुकी थी। वाइट नाइट स्लीव लेस सूट और ऊपर रेड रेशमी गोन जिसके बाजू फुल थे। दो पोनिया किए हुए तकिए को खुद से लगाए वो उल्टी सीधी लेटी नींद में ही पूरी तरह से गर्क थी। उसके करीब धीमे कदम से चलता हुआ आ रुका था। हुर्द, उसे धीमे से पुकारा था उसे। हुर्द की आंख पहले ही पुकार पर खुल चुकी थी, लेकिन डीट बनी आंखें बंद की वो पड़ी रही थी। उसके पास बैठ चुका था। हुर्द जजील अहमद, मैं जानता हूँ कि आप उठ चुकी हैं, फिर नींद की एक्टिंग क्यों? हाँ, उसका नाक खींचता हुआ नरम लहजे में बोला था। बात मत करो मुझसे, मुझे सख्त नींद आ रही है। वह होंठ आंखें बंद किए हुए गुस्से से बोली। हुर्द माय डॉल, इतना गुस्सा? उसे ज़बरदस्ती उठाकर बिठाते मुस्कुराते हुए लहजे में बोला था। क्या चाहते हैं, सोने क्यों नहीं दे रहे, मसला क्या है? उसे घूरते हुए बोले। सॉरी, मुझे तुम्हें ऐसे छोड़कर अचानक से जाना पड़ा, हम अहम ऑपरेशन था, अगर आज ना जाता तो फिर कभी वो मेरे हाथ ना आता। क्या तुम ऐसा चाहती हो कि हमारे मुल्क के दुश्मन खुले आम फिरे? उसका गौन ठीक से उसके कंधे पर जमाता हुआ बहुत ही नरम लहजे में बोला। वह खुद उसे घूरती रही। खाना खाया था? जजील ने पूछा। जवाबन हफ्की में नबी में सर हिलाया गया था। हुर्द, खाना हमेशा टाइम पर खाना चाहिए। वो उठकर शर्ट के बटन खोलता हुआ बोला। वो फुल ब्लैक ड्रेस में था और शर्ट उठाकर कबर से इजी ट्राउजर शर्ट निकाल कर वॉशरूम में चला गया था और हुर्द तकिया गोद में रखे हुए बैठी थी जबकि वो चौंकी। उसकी टांग पर सफ़ेद पट्टी बांधी हुई थी। उसने अब गौर किया था जब वो वॉशरूम में गया था तो वो हल्का सा लंगड़ा कर चल रहा था। वो जेट से खड़ी होती उसके करीब आई थी। क्या हुआ है तुम्हारी टांग को? उसे जेट से ट्राउजर नीचे करते हुए देखती तेज लहजे में बोली। कुछ नहीं हुआ, बस गिर गया था तो हल्की सी चोट लगी। वो खड़ा था मुस्कुराते हुए बोला।
तुम्हें गोली लगी है ना? उसके करीब आती हुई बुराए हुए लहजे में बोली, हुड यार क्या हो गया है? ये छोटी मोटी चोटें मुझे कुछ नहीं कहती, so don't worry about it. वो बेड के करीब आता हुआ बोला। वो बेड पर नीम दराज होता हुआ उसे अपने पास आने का इशारा कर गया था। वो बहुत ही थकावट से महसूस कर रहा था। चार पाँच दिन से वो ठीक से लेट तक भी नहीं सका था। उसे टाइम ही बहुत कम मिला था। फिर शादी की तैयारियाँ, सर्च ऑपरेशन, अब उसकी आंखें दुख रही थी और हुर्द धीमे धीमे कदमों से चलती हुई उसके पास बेड पर चढ़कर बैठी। हुर्द, I am okay, मैं ठीक हूँ, तुम खामोश मत हुआ करो, बोलती रहा करो। जब तुम बोलती हो तो दिल को ठंडक सी पड़ती है, मानो ऐसा लगता है कि मेरे अभी भी दो बहुत ही प्यारे रिश्ते मेरे आसपास हैं। उसका सर होंठों से छूता हुआ नरम लहजे में बोला और होठ झिझकी थी उसकी कुर्बत से। और तुम जानती हो जब तुम खो गई थी ना तो मैं कितना परेशान हो गया था, रोता रहता था। मुझे मेरी आयत मेरे सामने चाहिए थी। उसका लड़खड़ा कर चलना बोलना जो मुझे समझ नहीं आता था, लेकिन मैं सुनता ज़रूर था। हुड यार, मैं तुम्हारे बिना खुद को अधूरा सा महसूस करता था। इस हादसे में मैं और अबराज बच गए थे क्योंकि हम बोर्डिंग स्कूल में होते थे। इस होल होलनाक हादसे में टूट गया था, लेकिन शर्जील अंकल ने मुझे और अबराज को बहुत ही मोहब्बत से संभाला। वो एक सीक्रेट एजेंट ऑफिसर थे, मैं भी उन्हीं की तरह मजबूत बनना चाहता था। उन्होंने हर कदम पर मेरी रहनुमाई की। सीरियस सीरियल किलर बनना भी मेरी जॉब का हिस्सा था। तुम्हें तो मैं जब तुम तेरह साल की थी तभी ढूंढ चुका था। रहमान साहब तुम्हें बाहर भेज चुके थे। सजात वाले हादसे से मैं आगाह नहीं रहा, यह मेरी बहुत ही बड़ी कोताही थी। खैर, मैंने सारा पता करवा लिया था। रहमान और सफूरा बेगम तुम्हें बहुत ही चाहते थे, तुम्हें उन्होंने खुद से बढ़कर चाहा था। ये बातें मेरे बेचैन दिल को सुकून फराहम कर रहे थे। मैंने अबराज को भी तुम्हारे पीछे भेजा, कहा कि उसकी हिफाजत करना, उसकी हर बात से मुझे आगाह रखना। वो ये ड्यूटी बहुत अच्छे से अंजाम देता रहा था। खुद उसकी गोद में नीम दराज ही उसे देखती रही थी। उसके गुलाबी कटावदार होंठों को बहुत करीब से हिलते हुए देख रहे थे। हाजिब का मुझे पता चल चुका था, उसे तीन दो तीन बार अच्छे से बटवा चुका था, लेकिन वो हब्बी सुधरा नहीं। खैर, इन्हीं दिनों जब तुम काफ़ी साल बाद अब्रॉड से वापस आए तो मुझे तुम्हें मारने की सुपारी दी गई। तुम्हारी तस्वीर देख कर मैं ठटका था, दिल किया कि उसे भी गोली से बूंद दो, लेकिन मैं खेल खेलना चाहता था कि मैं उसकी हद नापना चाहता था। वो जेल में सड़ रहा था, बाप बहुत पैसा बहा रहा था, लेकिन उसका बाप बेटा अब अपनी बाकी ज़िंदगी जेल में ही गुजारेगा, नफरत से बोला था और खुद ने बेसाता उसकी गर्दन में मुँह दिया। वो भी खुद में बीत चुका था। जजील, तुम इतने कोजे क्यों हो? उसकी गर्दन में मुँह दिए मुस्कुराते हुए लहजे में बोली। वो मुस्कुराया। उसकी शार को हट के छूते होंठ उसे दुनिया जाकर सुकून मुहैया कर रहे थे, क्योंकि मेरी हुड बहुत ही खूबसूरत जो है। वो भी मुस्कुराता लहजे में बोला था। वो भी मुस्कुराई, जबकि वो उसके सर अपना चेहरा अटकाता हुआ आंखें मूंद गया। मिर्हा की सुबह आंख खुली तो वो रूम में वो अकेली थी। अबराज रूम में नहीं था। राघव कितनी बहस करके उसके साथ बेड पर सोया था। उसकी बहस याद करके मुस्कुरा दी। अभी मुस्कुराहट उसके होंठों पर थी जब वो फ्रेश सा रूम में आया। जहन नसीब, आज बड़ी मुस्कुराहट फूट रही है पहलवान के जहरीले होंठों से। आहर रात का बदला भी तो चुकाना था ना। कितनी जोर से मीरा ने उसके हाथ पर काटा था। पहलवान हो गए तुम खुद, शर्म नहीं आती बीबी को मोटा बोलते हुए? तुम्हारे साथ तो वो बड़े बड़े होंठों वाली ही सूट करती है। वो खुद क्या वो सूखी चमड़ी, वो मुंह बनाते हुए बोली, जिस पर वो खुलकर मुस्कुराया। यार कितना गुस्सा करती हो, तुम्हें तो खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए जिसने इतना प्यारा शरीफ खुदार मशकी हैंडसम शोहर अता किया है, लेकिन तुम हो के नाशुक्री औरत। वो ज़बरदस्ती उसके साथ बैठा हुआ ज़िंदगी से बोला।
अफसोस, इनमें एक भी क्वालिटी तुम्हें नहीं है, वो नाक चढ़ाकर बोली। जवाबन अबरान से ज़बरदस्त गुड़ी से नवाजा। गुस्सा कर के थकती नहीं हो? उसकी पुश्त से टेक लगाता हुआ मसनू मासूमियत से बोला, तुम कौन सा थकते हो? तुम में तो किसी लड़ाका औरत की रूह बसती है। मीरा ने भी उसकी पुश्त से टेक लगाए। मीरा, वो दिन कब आएंगे जब मैं तुम्हें डांटूंगा, लेकिन तुम चुपचाप सर झुकाए अच्छी बीवी की तरह सुनोगे। वह रूह उसकी तरफ करता हुआ थोड़ी कुछ आता हुआ पुरसोच अंदाज में उसे देता हुआ बोला, इस दुनिया में तो तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती। वो जवाबन मुस्कुराया। मीरा भी मुस्कुराए। तुम खूबसूरत नहीं हो, लेकिन मुझे क्यों लगती हो? वो सर उसकी गोद में रखता हुआ बोला, क्योंकि तुम्हारी नज़र कमज़ोर है। उसे घूरते हुए बोले, और मीरा बोल बोल कर थकती नहीं हो। उसके चेहरे पर नज़र जमाते हुए मासूमियत से बोला, जैसे तुम नहीं थकते। मीरा ने जवाबन फट से जवाब दिया था उसे। और मीरा यार, मैं तुमसे romantic बातें करना चाहता हूँ, लेकिन तुम हो के लड़ाई लेकर बैठ जाती हो। उसका हाथ थामता हुआ बोला, वैसे लड़ाई की शुरुआत हमेशा तुमसे ही होती है। उसे गौर से देखती हुई बोली, तुम मुझे मोटी ज़्यादा अच्छी लगती हो, ये मोटापा तुम पर सूट करता है। अगर तुम मोटी हो तो इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है ना। पता नहीं तुमसे मोहब्बत मुझे कब हुई, मैं नहीं जानता, लेकिन ये बात सच है कि तुम मुझे बुरी कभी नहीं लगी। उसकी आंखों में देता हुआ गंभीर लहजे में बोला और मेरा दक दक करते दिल से उसे देखने लगी। वो होंठ उसकी गोद में सर रख के उसे देखता हुआ बोला था। मीरा पजल होती हुई उसका सर गोद से हटाती वॉशरूम में भाग गई थी। वो बाल संवारता हुआ मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। रात को रिसेप्शन था और सफूरा बेगम और आलिया बेगम हुर्द के लिए नाश्ता लाई थी। मीरा उन्हें बिठाकर हुर्द के रूम में आई थी। हुर्द चची और अम्मी आई हैं नाश्ता लेकर। हुर्द दरवाज़ा नॉक करती हुई ऊंची आवाज़ में बोलती। हुर्द की अचानक से ही आंख खोली थी। वो ठटकी। वो अभी भी उसकी गोद में सर रख के उसके सीने से अटकाए हुए सो रही थी। हुर्द संभल कर थोड़ा पीछे हुई और उसे देखने लगी जो कि गर्दन एक तरफ गिराए हुए सो रहा था। चेहरा सुर्ख था तो होंठ बिचे हुए थे। वो नीम दराज था। उफ, ये ऐसे ही सो गया। वो खुद पर गुस्सा हुई कि क्या ज़रूरत थी उसे इतनी तकलीफ देने की। वो बड़े आराम से बेड से नीचे उतरी, उसका सर तकिए पर रखा। वो साकत हुई, उसे साथ बुखार था। तुम्हें बुखार है? उसे आंखें खोलते देखकर उसके करीब आती परेशानी से पूछ रहे थे। वो हल्का सा मुस्कुराया। हुर्द, मुझे बुखार नहीं है, ये तुम्हारी कुर्बत की गर्मी थी यार। और बाहर किसी को ना बताना कि मुझे बुखार है, थोड़ा आराम करूँगा तो ठीक हो जाऊँगा। डोंट वरी मेरी जान, वो ठीक से लेटता हुआ बोला। खुद सारी लाते हुए उस पर ब्लैंकेट ठीक करते और आती हुई लाइट ऑफ करते हुए परेशान से बाहर निकल गई थी। वो सीने उतरी, वो मुस्कुराई। ममा, उन्हें पुकार कर सफूरा के सीने से लगी थी। उसका माथा मुंह चूमते हुए उसे गौर से देखने लगी। वो सफूरा से मिलने के बाद आलिया बेगम के गले लगी। तब तक मीरा इन सब के लिए चाय ले आई। बेटा ठीक हो तुम? सफूरा का चेहरा देते हुए बोली थी, yes mama, I am perfect. उनके कंधे पर सर रखते हुए बोली, ममा मैंने आपको और डैड को बहुत ही मिस किया। खुद लाड से बोलती हुई उन्हें प्यारी लगी, लेकिन फिर से गुड़ा जो कि नाइट ड्रेस में ही बाहर चली आई थी। खुद तुम कब सुधरोगी? कपड़े चेंज करके नीचे आना था ना। सफूरा बेगम ने उसे डांटा, जिसके गाउन के अगले सारे बटन खुले हुए थे, बाल भी खुले हुए थे। उसे नजर झुकाकर अपने हुलिये को देखा। वो जल्दी से बाहर आ गई तो चेंज नहीं कर सकी। वो मुंह बसोड़ कर बोली, जसील कहाँ है बेटा? चाय का सिप लेते हुए आलिया बेगम ने पूछा। चची वो सो रहे हैं, सारी रात तो सोई नहीं ना, अभी सोए हैं तो लेट उठेंगे। वो मुस्कुरा कर बोली, जिस पर चाय पीती सफूरा बेगम को बहुत जोर से उचकू लगा।
मीरा और आलिया ने भी हैरत से उसे देखा, जबकि मीरा के होठों पर दबी दबी मुस्कुराहट भी थी। हुर्द सफूरा बेगम ने तंबिया लहजे में पुकारा, आप क्या सच बोलने पे भी आपको गुड़िएगी? जो सच था वही बताया। उसने नाक सिकोड़ कर बताया और सफूरा बेगम गहरी सांस भरती रह गई कि उनकी बेटी का कोई इलाज नहीं है, जबकि वो बड़े आराम से पाँव सोफे पर पसारे चाय में बिस्किट डुबो डुबो कर खा रहे थे। तुम ठीक हो? उसके माथे को छूते हुए बोली, जो कि हल्का हल्का तप रहा था। मैं बिल्कुल ठीक हूँ माई डॉल। क्या अबरास आ गया पेनकोट से? वो उठकर बैठते हुए बोला, नहीं अभी नहीं आया, और तुम ये चाय पी लो, मीठा बहुत ही अच्छी चाय बनाती है। वो चाय का कप ट्रे से उठाकर उसे देते हुए बोली। वो धीमे से मुस्कुराया। लेकिन मुझे तो मेरी हुर्द के हाथ की मीठी सी कड़वी सी चाय पसंद है। उसके हाथ को चूमता हुआ बोला और हुर्द उसकी ऊंची तीखी नाक पर होंठ करते हुए मुस्कुराई। फिर वो उसका हाथ थामते हुए उसकी थोड़ी के नीचे अटका गए। वो नशीली आंखों से मुस्कुराया था। ये चेहरा ऐसा था कि वो जब जब उसे देखता था उसके होंठ मुस्कुराहट में डलने लगते थे। वो चाय पीते हुए उसे देख रहा था जो नॉन स्टॉप बातें करना शुरू कर चुकी थी। एक हल्की सी मुस्कान ने मुश्किल उसके होंठों का अहाता किया हुआ था और खुद चुप होती हुई मुस्कुराई। वो मुस्कुराती हुई आंखों से उसे देखते गए। मानी के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर दिया था, मारिया बेगम ने परेशानी से कहा और मोबाइल पर सॉन्ग सुनती माँ चौंकी। क्या मतलब, क्यों इनकार किया है? मैंने तो बहुत ही पसंद थी ना मिसेस नवेद के बेटे को। माँ ने हैरत से पूछा। तुम नहीं, वह खुद पसंद थी उनके बेटे को। मारिया बेगम ने दांत पीस कर कहा। क्या मतलब? माँ ने हैरत से पूछा। मतलब यह कि वह खुद के लिए रिश्ता लाई थी, लेकिन उनके बेटे को तुम्हारे और उसके नाम में मुलाजा लगा था, मुगालता लगा था। उनका बेटा हर्द को माँ के नाम से जानता था। कल उसने दुल्हन बनी हर्द को देख लिया था और फिर इसी वक्त रिश्ता तोड़ डाला। मारिया बेगम ने बहुत अफसोस से कहा। माँ भी साकत नजर से माँ को देखती रह गई थी। वो तो हर्द को हर वक्त कम शक्ली का ताना देते वक्त ये कहती थी कि तुम्हें तो कोई पसंद नहीं करेगा, तुम्हारी शादी भी नहीं होगी। लेकिन अल्लाह ने उसकी किस्मत कितनी बुलंद लिखी थी ना। वो भूल बैठी थी किस्मत तकदीर लिखने वाला अल्लाह होता है। हुस्न वालों को यही तकदीर रुला देती है और आम शक्ल वालों को तहत की सैर करा देती है यही किस्मत। राबन और मीरा खुश थे दूसरे के साथ। जजील ने उनका भी रिसेप्शन अपने साथ किया था। वो दोनों कभी लड़ लेते तो कभी मोहब्बत के रिकॉर्ड तोड़ देते, जिस पर हर उन्हें खूब गालियों से नवाजती। वो गालियाँ देने वाली आदत तर्क नहीं कर पाती। जजील ने बहुत बार समझाने पर भी वो अपनी आदत को नहीं छोड़ सकी थी। खुद मोहब्बत क्या है? वो सुबह के वहाँ पर आए थे और सुबह के पाँच बज रहे थे। खुद की ख्वाहिश थी कि वो सुबह के उस वक्त वापस जाना चाहती है जब हल्का हल्का सा अंधेरा हो, चारों तरफ खामोशी हो, तब वो दोनों खामोशी से वीरान सड़क पर चलते जाएं। खुद उसका चेहरा देखती हुई मुस्कुराई। वो जो सामने की तरफ देख रहा था उसके नज़रों के इर्तिकाज़ पर वो भी मुस्कुराया, फिर आईब्रो उचकाया। मेरी नज़रों का मतलब समझ जाओ खुद रहमान के लिए मोहब्बत का लफ्ज़ दो सिमत की तरफ जाता है। एक मोहब्बत जो मैं अपने मॉम डैड से करती हूँ जो कि अकीदत में आती है, और एक मोहब्बत, वो कहते हुए चुप हुई। और एक मोहब्बत, वो आईब्रो झुकाकर सवालिया बोलिया। एक मोहब्बत मैंने तुम्हें देखकर सीखी थी, तुम्हें देखकर जाना मैंने कि मोहब्बत किसे कहते हैं, दिल का धड़कना क्या होता है। ये एहसास मेरे लिए बहुत ही प्यारा था। उसके सामने आती हुई बोली। वो मुस्कुराया।
खुद एकदम घुटने के बाद नीचे अकरू स्टाइल में बैठी उसके सामने वो ठटका, हैप्पी बर्थडे। वो उसके तरफ राबी की एक खूबसूरत सी अंगूठी बढ़ाते हुए बोली थी। वो मुस्कुराया, हाथ प्लीज़। वो हाथ को हिलाते हुए बोली। वो पॉकेट में से हाथ निकालता उसकी तरफ बढ़ा गया था। खुद उसकी उंगली में रिंग पहना का उसका तिल वाला हाथ होंठों से लगा गई थी। उस हाथ से तो उसकी मोहब्बत की शुरुआत हुई थी। उसे कंधे से पकड़ कर उठा गया था। मेरे बर्थडे का किसने बताया? वैसे मैं मनाता नहीं हूँ, I don't like it. वो हल्की सी मुस्कान से कहता उसके चेहरे पर झुका। मेरी खुद किसी से नहीं डरती ना? उसकी नाक से नाक जोड़ते हुए मुस्कुराते हुए लहजे में बोला, बिल्कुल नहीं। जो डर जाए वह खुद रहमान नहीं। वो फर्श से गर्दन अकड़ा कर बोली, खुद तुम्हारे पीछे कुत्ता। वो एकदम से बोला था। आ खुद की चीख चारों तरफ गूंजी थी, उससे लिपट गई थी। हा हा हा। उसे हल्का सा ऊपर उठाता हुआ कहकहा लगा गया था। मेरी खुद तो किसी से नहीं डरती ना? वो होंठ बीचते हुए पूछ रहा था उसे। नहीं डरती, बस कभी कभी कुत्ते से डर जाती हूँ, वो मनमनाते हुए बोली। वो ब्लैक जीन्स पर रेड टी शर्ट पहने हुए और नीचे सूरज स्नीकर्स और दो पुनिया जो कि आगे झुके होने की वजह से जजील के मुंह पर आती है। तो तय हुआ कि खुद अपनी ड्रेसिंग कभी नहीं बदल सकती। जजील उसके होंठों को अपने लबों से छूता हुआ आहिस्ता कदमों से उसे ऐसे उठाने चलने लगा था। खुद जकड़ रहती उसे, वो बिना उसकी नज़रों में आए लाए अपने कान में रुई ठोंस चुका था। खुद की बातें सुनता वो मुस्कुराते हुए चलता जा रहा था। घर जाकर मैं अपनी बहादुर खुद के लिए खुद चाय बनाऊंगा, वो उसे नीचे खड़ा करता हुआ बोला था और खुद हल्का सा मुस्कुराई। वो भी अपने खूबसूरत कटावदा होंठों में मुस्कुराहट से जाता हुआ चलने लगा था। वो अपने सामने पड़े हुए कागज पर साइन करते उन्हें तय कर चुके थे। चेहरे पर गम वाले तासरात थे तो आंखों में हल्की हल्की नमी थी। उस जायदाद के लिए अपनी बेटी पर कितनी बार हमला करवा चुके थे। वो रहमान अपने भाई की जायदाद को किसी गैर के नाम होता नहीं दे सकते थे, इसलिए उन्होंने हुर्द को मरवाने का प्लान बनाया था। वो हुर्द पर हमला करवाते, लेकिन वो हर बार अपनी अच्छी किस्मत की वजह से बच जाते। आज वो अपनी सारी जायदाद अपनी बेटी के नाम कर चुके थे, वो जायदाद जिसके लिए वो अपनी बेटी को मरवाने चले थे। हुर्द मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर देना, मैं ना एक अच्छा शोहर बन सका और ना ही एक अच्छा बाप और ना ही एक अच्छा भाई और ना ही एक अच्छा इंसान बन सका। अल्लाह मुझे माफ़ कर देना। मैं जिसे मरवाने की साजिश करता रहा था वो मेरी ही बेटी थी। वाह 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 मौला तेरे रंग, मैं महशर के दिन लाइबा को क्या मुंह दिखाऊंगा। वो हुर्द की तस्वीर उठाते हुए रो दिए थे। अल्लाह हुर्द को कभी ना पता लगने देना कि उसका बाप उसका कत्ल करने की कई बार कोशिश कर चुका था। अल्लाह मेरे गुनाह ढांप देना, मेरे अल्लाह मेरी पर्दा पोशी रखना दुनिया में भी और आखिरत में भी। लेकिन एक इंसान जानता था उनके गुनाह के बारे में। जजील अहमद आगाह था उनके गुनाह से, लेकिन वो एक बाप का उसकी बेटी के सामने पर्दा डाले रखना चाहता था।